हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके शमक्ष आपकी पाठी पोस्ती का संस्कृत सरोबर लेकर उपस्तित हुए हुए हुए। मात्र भक्ति देश भक्ति मात्र भक्ति और देश भक्ति के विशाय में इसके विशाय में कुछ हुए। बचों इस पाठ को प्राडंब करने से पहले आईए जैसा कि मैंने आपको हमेशा कहा है कि किसी भी पाठ को प्राडंब करने से पहले उस पाठ में जो संस्क्रित सब्द है उसके हिंदी अर्थ को जानने के लिए हमें सबसे प्रथम इसके सब्दार्थ को पढ़ना आवश्यक आता सबसे पहले हम इसके सब्दार्थ को देखेंगे और पढ़ेंगे आपका पाठ है शेक्स और इसकी इसका जो टोपिक है वो है मात्री भक्ति देश भक्तिश्च बच्चों आईए सरपर्थम मैं इसके सब्दार्थ से आपको परचित करवाती हूँ मैं इसके संस्कृत अर्थ संस्कृत सब्द के हिंदी अर्थ को मैं बताओंगी मैं इसलिए आपको इस सब्दार्थ को मैं पढ़ाती हूँ ताकि आप जो इसका जो उचारन है वो अच्छे से कड़ पाए आईए मेरा जो मक्सद है वो आपको जो है इसके उचारन को शम्झाना और इसके हिंदी अर्थ को मैं बताऊंगे ताकि आप भी सुध सुध उचारन के साथ सब्द के अर्थों को पढ़ सके सब्दार था मात्री भूमी मात्री भूमी का आर्थ होता है जन्म भूमी सर्बोत्तमे सर्बोत्तमे का आर्थ होता है सबसे उत्तम बाल मित्रे बाल मित्रे का आर्थ होता है बाल सक्खाओं के साथ मित्री मृत्ती कया मृत्ती कया का आर्थ होता है मिट्टी से शासितों का आर्थ है राज करते हुए प्रचुरै का आर्थ होता है परिपोर्ण परिहर्तव्या का आर्थ होता है छोड़ देना चाहिए यथा सक्ति का आर्थ होता है अपनी सक्ति के अनुसार चेश्टी तव्यम का अर्थ होता है चेश्टा करनी चाहिए स्वर्गा अदपी का अर्थ होता है स्वर्ग से भी गड़ियशी का अर्थ होता है गोडवपूर्ण है इस प्रकार से जैसे मैंने आपको उचारन संस्क्रित के उचारन के साथ इसके हिंदी अर्थ को पढ़ाया है आप सभी बच्चे भी इसी प्रकार से सुध सुध उचारन करते हुए इन सब्दार्थ को याद करेंगे बच्चों आपको जब मैं इस चेप्टर को पढ़ाऊंगे तो आप इसमें देश भक्ती से आपकी जो निवन्द है वो भी तयार हो जाएंगे आप अच्छे से इस चेप्टर को पढ़ेंगे तथा इसे निवन्द ही दियार कर सकेंगे बच्चों आज मैंने आपको जो है मात्र भक्ती मात्री भक्ति ही देश भक्ति चब इसके सब्दार्थ से मैं आपको परचित करवाया मैंने इस चानल के साथ सब्द के हिंदी अर्थ को मैंने बताया है आप सभी बच्चे सरप्रथम इन सब्दार्थ को याद करें ले वो न हमें इस ट्रॉफी के साथ फिर उपस्तित होंगी तब तक के लिए धने वाद